Hey guys, अस्सलाम वालेकुम and welcome back to my channel. I hope you all are doing good. So here I am back with another new video. तो आज मैं एक शो के बारे में आप लोगों के साथ बात करने वाली हूँ जो है shark Tank India, जो इससे पहले आ, और भी 40 देशों में था, बट इंडिया में ये नया सीज़न है। तो मुझे ना ये शो इतना पसंद है ना, मैं एडिक्टेड हो चुकी हूँ इस शो के साथ और मुझे इतना मज़ा आता है ना, मैं रिपीटेडली देखती हूँ। तो मैंने सोचा क्यों ना मैं अपना एक्सपीरियंस आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ और आप लोगों का भी जो भी थॉट्स है, जो भी एक्सपीरियंस है ना, वो आप इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में बताइएगा। मैं कोशिश करूँगी कि आपके जो कमेंट्स हैं ना, मैं अपने नेक्स्ट वीडियो में वो जो अगर जो भी मज़ेदार कमेंट्स होगा ना, वो मैं फिर अपने व्यूअर्स के साथ शेयर करूँगी। तो प्लीज़ आप लोग अपना एक्सपीरियंस आप, आप लोगों को कैसा लगा वो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो मैं सबसे पहली बात तो इस चैनल के आ, मतलब जो मेकर्स है, क्रिएटिव टीम है, जो भी है, इनको बोलूँगा जो इन लोगों ने कास्ट की है, जो भी सात शार्क्स है, सब के सब एक से बढ़कर एक है। तो मैं मतलब जो मतलब अप्रिशिएट करना चाहती हूँ कि इन शार्क्स में से किसी सेलिब्रिटीज़ को इंक्लूड नहीं किया गया है, वो बहुत बड़ी बात है। क्योंकि अगर सेलिब्रिटीज़ को बिठा देते ना तो मुझे नहीं लगता है कि जो मज़ा इन शार्क्स को देख के आया है ना, इतना मज़ा आता। फिर ना कहीं ना कहीं से ना ड्रामा इंक्लूड हो जाता है इंडियन आइडल की तरह। तो मतलब बहुत ही अच्छी बात है जो रियल हीरोज़ है, जो रियल बिजनेसमैन है, जिनको सच में रियल एक्सपीरियंस है, उनको लाके यहाँ पे शार्क बनाया गया है, जिनसे एक्चुअली मोटिवेशन मिल सकता है, इंस्पिरेशन मिल सकता है। ऐसे रियल हीरोज़ को यहाँ पे ये रिस्पॉन्सिबिलिटी दिया गया है, तो ये बहुत ही अच्छी बात है। जितने भी शार्क्स है ना, उनके बीच में जो कॉन्वर्सेशन होता है, जो एक दूसरे का टांग खींचते हैं, एक दूसरे से डील छीनने का जो मज़ा उनको आता है ना, शायद सेम मज़ा हमें भी आता है, जो फन टू वॉच है। जो यंग जनरेशन है वो, वो कितना सोचते हैं खुद के बिजनेस के बारे में, खुद के स्टार्टअप के बारे में, प्रॉब्लम्स को लेके उसके सोल्यूशन निकालने की, तो ये बहुत बड़ी बात है। और जो आ, एक है ना कि बहुत सारे ऐसे इंजीनियर्स हैं, मतलब माँ बाप ने तो ये दो प्रोफेशन डिसाइड कर लिया है कि पढ़ाओ लिखाओ, एक तो डॉक्टर बनाओ और दूसरा इंजीनियर बनाओ। तो इंजीनियर्स <laughs> करेंगे क्या, इतना जॉब मिलेगा कहाँ अगर कोई बिजनेस स्टार्ट नहीं करेगा तो। तो ये बहुत बड़ी बात है इस शो का। तो मुझे इस शो में ना सबसे जो जो भी है, जितने सारे शार्क्स हैं, सब मुझे बहुत पसंद है। तो मैं ना थोड़ा थोड़ा करके सबका इंट्रो देना चाहूँगी, मतलब इंट्रो नहीं, मतलब अपना point of view. I hope आप सब जानते हैं कि ये शार्क्स कौन है। तो जो शार्क्स है, ashneer ग्रोवर, Aman गुप्ता, मुझे Aman वर्मा आ रहा था <laughs> दो सेकंड के लिए, Aman गुप्ता, vineeta singh, namita thapar, Ghazal अलग, anupam mittal और Peyush बंसल। Peyush बंसल तो मेरा फेवरेट है क्योंकि जो हेल्प किया था ना जुगारू कमलेश का, उस शो में उसने मेरा दिल जीत लिया था। मैं इतना रोई थी ना, मुझे इतना बुरा लग रहा था उसके लिए यार। वो उस बंदे की आंखों में ना दिख रहा था कि कितना मेहनत से वो वहाँ तक पहुँचा था, और वो जैसे बोल रहा था ना कि मैं यहाँ तक पहुँच गया ना, यही मेरे लिए बहुत बड़ी बात है। वो सुन के ना मुझे ऐसा लग रहा था कोई तो इसका मदद कर दो, कोई तो इन्वेस्ट कर दो, थोड़ा सा ही कर दो बट कर दो, ऐसा लग रहा था। तो फाइनली जब Peyush ने उस पर इन्वेस्ट किया, दस लाख इन्वेस्ट किया और उसको जो डेट दिया और बोला कि इसका कोई इंटरेस्ट नहीं लेगा और वो थोड़ा थोड़ा करके रिटर्न कर सकता है, लाइक पाँच हज़ार उसने प्रॉफिट किया तो वहाँ से एक हज़ार उसने रिटर्न कर दिया, ऐसे करके वो अपना डेट क्लियर कर सकता है। तो ये बहुत बड़ी बात था, मुझे बहुत अच्छा लगा था। और इससे ना पता चल जाता है कि Peyush बंसल दिल से भी कितना अच्छा इंसान है और उसने वो बस इन्वेस्ट नहीं किया है। उसके बाद हमने देखा भी है कि कमलेश उनके घर गए, वो साथ में खाना खाया, टेरेस पे जाके वो बात कर रहे थे, ऐसा एक वीडियो भी शेयर की है, तो वो भी मैंने देखा, तो बहुत अच्छा लगा मुझे। और जो फार्मर्स हैं ना, जो फार्मर्स को लेके कोई काम करते हैं, उनके लिए मेरे दिल में बहुत रिस्पेक्ट है। Somehow I am connected with farmers, somehow we are from this type of family. So बहुत अच्छा लगता है जब कोई फार्मर्स के लिए सोचता है, फार्मर्स के लिए काम करता है। अल्टीमेटली अगर फार्मर्स नहीं होंगे तो हम तो मर ही जाएंगे। तो ये मुझे बहुत अच्छा लगा था। मैं ashneer grover <laughs> के बारे में बात करना चाहता हूँ, जो भारत पे के को फाउंडर है। तो वो ना प्योर बिजनेसमैन है, स्ट्रेट फॉरवर्ड बात करता है। मुझे ना स्टार्टिंग में ना उनको मैंने ना मतलब मिस जज किया था कि मुझे लग रहा था कि ये इतना कड़वा क्यों बोलता है, इतना ये तो दिल पे जाके लगता है जैसे बोलते हैं। बट बाद में मुझे रियलाइज़ हुआ है कि वो जो बोलते हैं ना वो सच में सही बात बोलता है। क्योंकि देखो मैं अच्छा अच्छा बोलूँगा, मीठा मीठा बोल के क्या फ़ायदा हो जाएगा, इसमें क्या ही कर लूँगा। बट कोई अगर मुझे हर्षली बोलेगा बट मुझे सच बोलेगा ना, ये मेरे फ्यूचर में जाके काम आएगा। जैसे मैं अपनी बात बोलती हूँ, मुझे अगर कोई बोलता है ना तुझसे ना ये हो पाएगा, तू ये छोड़ दे, तू ये मत करना, और मुझे अगर उस चीज़ को लेके पैशन है ना और मैं अगर कॉन्फिडेंट हूँ तो मैं ना फिर जीत पे आ जाऊँगी कि मुझे ये करना है, उस बंदे ने मुझे ऐसा बोला है तो मुझे करके दिखाना है, ये फिर चैलेंज आ जाता है अपने आप। तो ashneer grover की ये बात होता है ना कि वो जो बोलता है मुंह पे बोलता है, no sugar coating, no filter, वो सीधा मुंह पे बात बोलता है, जो समहाउ हेल्प करता है एंटरप्रेन्योर्स के। अभी बात करते हैं Aman गुप्ता के। तो Aman का क्या होता है ना कि वो बहुत ही फन पर्सन है, उनको बहुत अच्छा लगता है ना कि मैं ब्रांड बना सकता हूँ, वो ब्रांड मेकर है। तो मुझे Aman बहुत ही ना मतलब एनर्जेटिक बंदा है जो बहुत एनर्जी के साथ बातें करता है, वो मुझे वो बहुत ही मतलब फ़न देता है ना, शो में बहुत फ़न देता है, तो वो भी मुझे बहुत पसंद है। anupam mittal भी बहुत पसंद है क्योंकि वो वो ashneer grover का ऑपोजिट <laughs> वर्जन है। मतलब क्या है जो अच्छा anupam mittal है को founder of शादी डॉट कॉम उनका शायद पीपल ग्रुप है, उसका को फाउंडर है और सीईओ है शायद शायद। मुझे ना याद नहीं रहता है I am so sorry तो उनका जो होता है ना वो ashneer grover के ऑपोजिट है। ashneer grover भारत पे के को फाउंडर है। तो um, उनका बातें ऐसे होते हैं कि बहुत ही पोलाइटली जेंटल वे से बहुत अच्छे से uh, समझाते हुए वो बोलते हैं I am out of this but I wish you all the best. तो मुझे बहुत अच्छा लगता है उसके बात करने का तरीका, बहुत ही जेंटलमैन है, बहुत लोगों को ना समझा बुझा के ये करता है, तो उनका बात करने का तरीका बहुत अच्छा लगता है। अभी बात करते हैं ममाअर्थ की। सी ममाअर्थ की जो को फाउंडर है जो है Ghazal अलग, उनका सरनेम जो अलग है मुझे बहुत पसंद है अलग। तो आ, उनकी बात जो मैं करूँगी ना कि वो बहुत सवाल करते हैं, क्वेश्चन मेरा ना ये एक सवाल है, मेरा एक सवाल है, और बहुत अच्छे से सवाल भी करते हैं, तो मुझे वो भी बहुत पसंद है। और Vineeta भी पसंद है जो शुगर कॉस्मेटिक्स के को फाउंडर है। वो मतलब क्या है ना कि तो उनको जो समझ में आता है वहाँ पे वो इन्वेस्ट करते हैं और उनकी बातें भी बहुत क्लियर होते हैं, बट वो ना आ, मतलब एक पोलाइटली अच्छे से लोगों को समझाते हुए फिर बात करते हैं। फिर Namita के, namita thapar जो एम क्योर के, एम क्योर फार्मा के जो को फाउंडर है, तो उनके बाद मैं बोलूँगी कि <laughs> उनकी बात बहुत अच्छे लगते हैं, बहुत अच्छे से समझाते हैं, जिनके साथ वो रिलेट कर पाते हैं वहाँ पे इन्वेस्ट करते हैं, और जिनके साथ वो रिलेट नहीं कर पाते फॉर दैट रीज़न वो आउट हो जाते हैं। तो उनका एक डायलॉग है कि मैं ना इस प्रोडक्ट के साथ कनेक्ट नहीं कर पा रही हूँ, रिलेट नहीं कर पा रही हूँ, so for that reason I am out, I am out. और मुझे बहुत अच्छा लगा था जो लास्ट एपिसोड में Peyush आया था ना अपना प्रोडक्ट को लेके, और वो जितना प्रोफेशनली प्रेजेंट किया और जितना अच्छे से सारे शार्क्स के सवाल के आंसर दे रहे थे, वो बहुत मज़ा आया था। और इतना हंसी थी ना मैं, इतना मज़ा आया था ना मैं क्या बताऊँ। और वो मैंने अब तक शायद चार से पाँच बार वो वाला सीन मैंने देख लिया है, मुझे वो इतना पसंद आया है। तो ओवरऑल मुझे ये शो बहुत पसंद आया है, बहुत ही मोटिवेशनल है, इंस्पिरेशनल है, मतलब इंस्पायरिंग है, आ, बहुत मोटिवेट करता है। ओवरऑल एडिक्टेड हो चुकी हूँ मैं इस शो का, मतलब रिपीटेडली देखती हूँ तो मतलब this is quite like you know आदत बन चुका है। तो मुझे बहुत पसंद आया। आप आई होप आप लोगों को भी अच्छा लग रहा है। तो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर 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 बताइएगा। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा, इस वीडियो को लाइक कमेंट शेयर कर दीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय।